तूर्की में मलबे पर क्यों बांदे जा रहे हैं लाल गुबबारे कारण जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे इस लाल गुबबारे के पीछे बेहत भावुक कर देने वाली घटना चिपी है बता दे कि तूर्की और सीरिया में 6 फरवरी को आई भुकम से अभी तक 44,000 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है मरने वालों में हजारों की संक्या में बच्चे भी है इनी बच्चों की याद में तूर्की के हताई प्रांद के मलबो उपर लाल गुबारे लगाये चा रहे हैं और दुआ किया चा रहा है कि सभी के आत्मा को शान्ती मिले दोस्तों आप अपनी भावना नीचे कविंट में लिख सकते हैं आपको बता दे कि दुन्या भर में भुकम का सिलसिला रुप नहीं रहा और माना चा रहा है कि प्रित्वी पर जरूर कोई काला साया मंडरा रहा है पिछले 24 घंटे में ही पाच अलग-अलग देशों में भुकम पा चुका है जिसके बाद कई लोगों का मानना है कि तूर्की में तबाही की भविश्यवानी करने वाले रिसर्चर की बात सचो जाएगी पिछले 24 घंटों में पाच देशों में भुकम के जटके महसूस किये गए अफगानिस्तान और तजाकिस्तान में गुर्वार सुबे भुकम पाया तजाकिस्तान में आए भुकम की तीवरता 7.2 बताईश आ रही है तो अफगानिस्तान में आये भुकम की रिक्टर सेल पर तीवरता 6.8 थी भुकम का असर चीन सीमा से सटी इलाकों में भी रहा तूर्की के एंटियोप में स्थानिय समया नुसार सुबे 5 बचे के आसपास भुकम के जटके महसूस किये गए भुकम की तीवरता 4.2 थी इससे पहले बुद्वार को भारत में भी भुकम के जटके महसूस किये गए पिछले 24 घंटे में कब कहा आया भुकम अफगानिस्तान में भुकम गुरुवार सुबे 6 बचकर 7 मिनिट पर आया भुकम का केंडर फैजाबाद से 265 किलोमेटर दूर स्थित्ता हाला कि भुकम से किसी भी तरह के जानमाल के खबर सामने नहीं आई है तजाकिस्तान में सुबे 6 बचकर 7 मिनिट पर 6.7 तीवरता का भुकम पाया चीन से लगी सीमा के पास भुकम का असर देखने को मिला है तूर्की के एंटियोप में स्थानिय समया नुसार सुबे 4 बचके 42 मिनिट पर भुकम के जटके महसूस किये गए भुकम की तीवरता 4.2 थी भारत में दिली एंसियार में बुद्वार दोपहर में भुकम के जटके महसूस किये गए भुकम का केंडर नेपाल में था रिक्टर स्केल पर भुकम के तीवरता 4.8 थी नेपाल के जुमला से 69 किलोमेटर दूर इसका केंडर था हाला कि दिल्ली एंस्यार में बुकम के जटके काफी हलके थे। इससे पहले बुद्वार को दोपह डेड़ बचे। उत्तरा कंड के पिथोरा गड में बुकम के जटके बहसूस किये गए। बुकम की तीवरता 4.4 थी। बुकम का केंडर पिथोरा गड से 143 किलोमेटर दूर के 10 किलोमेटर बीतर थी। तूरकी Başmaya में तबाहि की बीच पाच देशों belongsूम और पिछले 24 घंडों में पाच देशों में ऐसे वक्त पर आए जब इसी महीने गड़ से तूरकी और सीरिया में सेफीरियो ध़ियके मुकम पायाइब दोनू देशों में अब तक 46,000 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है अकेली तुर्किय में भुकम से 2,000,000 से ज्यादा अपार्टमेंट तबाह हो गए है जिसके बाद लगबग 2,000,000 लोग अपना घर खो चुके है भुकम का केंदर तुर्की सीरिया बॉर्डर पर था ऐसे वे सीरिया में भी भुकम से भारी तबाही होई थी सेक्डो लोगों के अभी भिलापता होने की खबर है जन्वरी में भारत में 45 बार आया भुकम नाशनल सेंटर फोर साइसेमोलोजी की मताबिक भारत में 1 जन्वरी से 31 जन्वरी तक 45 बार भुकम पाया छे बार हिमाचल प्रदेश, पाच बार उत्तरा खंड और करनाठक में भुकम के जटके महसूस किये गए जमु कश्मेर, लदाक, अंडमान और मनिपुर में चार-चार बार भुकम पाया जब कि आसम में तीन बार भुकम के जटके लगे नेदरलाइन के एक रिसरचर, फ्रांक ने भुकम से तीन दिन पहले ही भारी तबाही की भविश्वानी की थी इतना ही नहीं फ्रांक ने भारत, अफ्कानिस्तान और पाकिस्तान के आसपास भुकम के बड़े जटके लगनी का अनुमान लगाया है ऐसे में सवाल है कि क्या भारत और आसपास के देशों में हाली में आई ये जटके बड़ी तबाही का संके तो नहीं है इस पर आपकी क्या राय है नीचे कमेंट में बताए वीडियो को लाइक करे तथा चैनल को सब्सक्राइब करे